हाय एवरीवन, जैसे कि आपको पता है कि हमने HPAS और Allied के लिए एक क्विक रिवीजन सीरीज स्टार्ट की है, ठीक है। इसमें हम जो प्री के फैक्ट्स हैं उनको डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने पार्ट वन को रिलीज़ किया था और पार्ट वन में मैंने आपको बोला भी था कि आप अपना जो फीडबैक है वो ज़रूर देना, पर उतना अच्छा रिस्पांस आप लोगों की तरफ से देखने को नहीं मिला। आप सभी को पता है कि जो लोग हैं वो पचास पचास हज़ार रुपए खर्च करके जो है वो पेड कोर्सेज को परचेज करते हैं, ठीक है, और हम फ्री में ही आपको उस लेवल का कंटेंट जो है वो प्रोवाइड कर रहे हैं। फिर भी आप लोगों का जो फीडबैक था उतना अच्छा नहीं रहा जितना मैंने सोचा था, पर फिर भी एनीवे आज हम इसका पार्ट टू यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। आज मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि अपना जो फीडबैक है आप ज़रूर देना, सो that हम इस सीरीज़ को और फास्ट जो है वो कवर कर पाएँ। तो स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो सीरीज़ को। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पीर पंजाल रेंज जो है वो किस डिस्ट्रिक्ट में आपको देखने को मिलती है। देखो, हाल ही में जो पीजीटी एग्जाम्स हुए थे वहाँ पर इस तरह का जो क्वेश्चन है आपको पूछा गया था। क्या क्वेश्चन पूछा गया था उसको भी हम डिस्कस कर लेंगे, पर अभी के लिए आपने याद रखना है पीर पंजाल रेंज जो है वो सिर्फ और सिर्फ आपको चंबा डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिल जाती है। इस तरह का क्वेश्चन यहाँ से बनता है। उसके बाद बात करेंगे, आपसे पूछा जा सकता है धौलाधार रेंज। धौलाधार रेंज जो है वो किन डिस्ट्रिक्ट्स में पाई जाती है। ये वाला क्वेश्चन जो था इस बार के पीजीटी एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है और इस तरह के क्वेश्चंस आपके बनते हैं। तो आपने याद रखना है धौलाधार रेंज जो है वो आपको तीन डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलती है, कांगड़ा हो गया, चंबा हो गया और मंडी हो गया। इसके बाद नेक्स्ट मूव करते हैं। यहाँ पर आपसे क्या क्वेश्चन बन सकता है, यहाँ पर हमने बात की है ओल्ड हिमाचल की। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इनमें से कौन-कौन से जो डिस्ट्रिक्ट्स है वो आपके ओल्ड हिमाचल में आते थे। तो आपने याद रखना है चंबा हो गया, किन्नौर हो गया, बिलासपुर हो गया, मंडी हो गया, सिरमौर हो गया और शिमला हो गया। तो ये ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स थे जो ओल्ड हिमाचल में आते थे। इसी तरह से आपसे क्या क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि न्यू हिमाचल में कौन-कौन से जो डिस्ट्रिक्ट्स है वो आते थे। तो इसमें आपने याद रखना है एक कांगड़ा हो गया, कुल्लू हो गया, लाहौल स्पीति हो गया, हमीरपुर हो गया और ऊना हो गया। तो क्वेश्चन किस तरह से फ्रेम होगा आपका, आपके पास तीन ऑप्शंस ऐसे दे देंगे, ठीक है। आपसे पूछेंगे कि इनमें से कौन सा जो है वो ओल्ड हिमाचल में नहीं है। तीन ऑप्शंस ऐसे देंगे जिसमें ओल्ड हिमाचल के डिस्ट्रिक्ट्स होंगे और एक ऑप्शन ऐसा होगा जो ओल्ड हिमाचल में नहीं आता, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन यहाँ से फ्रेम होते हैं। उसके बाद आपसे ये क्वेश्चन आपका पूछ सकते हैं कि ऐसा कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जो ना तो ओल्ड हिमाचल में आता है और ना ही वो न्यू हिमाचल में आता है। तो वो डिस्ट्रिक्ट है आपका सोलन, ठीक है। इसको एक्सक्लूड किया गया है ओल्ड हिमाचल और न्यू हिमाचल से, तो आपने याद रखना है। उसके बाद बात करते हैं लामा डल लेक की। यहाँ से आपका क्या क्वेश्चन बनता है, आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि कौन सी ऐसी लेक है जिसको ग्रुप ऑफ सेवन लेक्स के नाम से जाना जाता है। या फिर आपका ये क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है कि लामा डल लेक जो है ये कितने लेक्स का ग्रुप है। तो इस तरह से भी आपका क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है, तो साथ आपने याद रखना है। अब जो ट्रेंडिंग चला है पीजीटी में, उसमें आपके हाइट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो Allied में भी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इनकी जो हाइट है उससे क्वेश्चन बन सकता है। तो लामा डल लेक की जो हाइट है वो आपने याद रखनी है थ्री नाइन सिक्स टू मीटर्स, ये इसकी हाइट है। मनी महेश, ये तो पीजीटी में पूछा भी गया था, तो इसकी हाइट भी आपने याद रख लेनी है, थ्री नाइन फाइव जीरो मीटर इसकी हाइट है। नेक्स्ट स्लाइड की तरफ मूव करते हैं।
यहाँ पर हम बात करेंगे चंद्रकूप लेक की। चंद्रकूप लेक की जो हाइट है वो कितनी है? 3450 मीटर। ये क्वेश्चन आपका फ्रेम हो सकता है। और यहाँ से आपका क्या क्वेश्चन फ्रेम होता है कि ऐसी कौन सी लेक है जो समर टाइम में जहाँ पर आपको आइस ब्लॉक्स जो है वो फ्लोटिंग फॉर्म में देखने को मिल जाते हैं, तो वो लेक है आपकी चंद्रकूप। और आपको कमेंट सेक्शन में ये बताना है कि चंद्रकूप लेक जो है वो कौन से डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है। उसके बाद बात करते हैं डल लेक की। तो यहाँ से आपका क्या क्वेश्चन बन सकता है कि ऐसी कौन सी लेक है जिसका नाम जो है वो भागसूनाग लेक है, या फिर आपको ये बोल सकते हैं कि भागसूनाग लेक जो है इनमें से किस लेक का नाम है। इस तरह से भी क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है। तो डल लेक का दूसरा नाम क्या है? भागसूनाग लेक। उसके बाद नेक्स्ट देखो, यहाँ पर आपसे क्या क्वेश्चन बन सकता है कि मंडी का जो तिब्बतियन नेम है वो क्या है? तो इसका पुराना नाम है जाहौर, ठीक है। या फिर आपका ये क्वेश्चन बन सकता है कि जाहौर क्या है, तो आपने याद रखना है मंडी का पुराना नाम क्या है, जाहौर। और ये किसके अकॉर्डिंग है? ये अकॉर्डिंग टू तिब्बतियन है, मतलब ये तिब्बतियन नेम है, ठीक है। इस तरह से याद रखना है। उसके बाद आपसे क्या क्वेश्चन बन सकता है कि गुरु गोविंद सिंह जो है उन्होंने किस लेक को विजिट किया था, तो ये क्वेश्चन भी आपका बनता है। तो गुरु गोविंद सिंह ने जो है वो रिवालसर लेक को विजिट किया था। उसके बाद एक क्वेश्चन और फ्रेम होता है कि तानी जुब्बल लेक जो है वो आपको कहाँ पर देखने को मिल जाती है, तो ये आपको देखने को मिलती है शिमला डिस्ट्रिक्ट। और प्रॉपर अगर बात करूँ तो शिमला डिस्ट्रिक्ट के कोटगढ़ में। ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा यूएस क्लब को जो है कब एस्टेब्लिश किया गया, तो वर्ष 1933 में इसको एस्टेब्लिश किया गया। उसके बाद सीधे सीधे फैक्ट्स पूछे जाते हैं जैसे गेटी थिएटर, इसको कब एस्टेब्लिश किया गया, तो 1887 में इसको एस्टेब्लिश किया गया। टाउन हॉल, टाउन हॉल को जो है वो कब एस्टेब्लिश किया गया, 1860 में। तो इस तरह से रैंडम क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। नेक्स्ट स्लाइड की तरफ मूव करते हैं। यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जो गॉर्टन कैसल है इसके जो आर्किटेक्ट है वो कौन थे। आर्किटेक्ट से जो है वो आपको बहुत सारे क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। तो गॉर्टन कैसल का जो आर्किटेक्ट है ये आपने याद रखना है कौन है, सैम्यूल स्विंटन जैकब। उसके बाद क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं कि हाई एल्टीट्यूड ट्रेनिंग सेंटर ये कहाँ पे सिचुएटेड है, तो ये सिचुएटेड है सराहन में। और ये किस डिस्ट्रिक्ट में आपको देखने को मिलता है, शिमला। उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा हाटू पीक, हाटू पीक जो है वो किस डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। ये वाला क्वेश्चन तो हाल ही में पीजीटी में पूछा गया था। तो हाटू पीक आपको देखने को मिलती है शिमला डिस्ट्रिक्ट में। और मोर इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्या है कि इसकी हाइट 3143 मीटर इसकी हाइट है। उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जगत सुख जो है इसका ओरिजिनल नेम क्या था, ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं। तो जगत सुख का ओरिजिनल नेम था नास्ट, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछ सकते हैं मनाली का जो ओरिजिनल नेम है वो क्या था, तो मनाली का ओरिजिनल नेम था दाना, ठीक है। तो ये आपने ज़रूर याद रखना है। और लेटर में इसका नाम बनता है डफ दनवर, तो ये भी आपने याद रख लेना है। उसके बाद पूछा जा सकता है आपसे माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट जो है ये कब एस्टेब्लिश किया गया था, तो 1961 ईयर आपने याद रखना है। इस वाली स्लाइड में आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे।
जैसे आपसे पूछा जा सकता है कि लैंड सेटलमेंट जो थी इसको किस वर्ष स्टार्ट किया गया था, तो लैंड सेटलमेंट को स्टार्ट किया गया था 1952 में। और आपसे यहाँ पर एक और क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है कि लैंड सेटलमेंट जो थी इसको किस डिस्ट्रिक्ट से स्टार्ट किया गया था, तो चंबा डिस्ट्रिक्ट से इसको स्टार्ट किया गया था, ठीक है। उसके बाद आपका क्या क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है, आपसे पूछा जा सकता है कि समृद्धि, कि समृद्धि किसकी एक वेराइटी है, तो आपने याद रखना है ये किसकी वेराइटी है, ब्रोकली की। इसी तरह से ब्रोकली की एक और वेराइटी है D P P B first, ये भी इसी की ही वेराइटी है। समृद्धि जो है यहाँ से आपको स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन भी देखने को मिल सकता है कि समृद्धि जो है वो एक वेराइटी है एप्पल की, तो इस तरह से स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी आपके यहाँ से बनते हैं। तो समृद्धि जो है इसमें आपको ग्रीन हेड देखने को मिलता है और जो D P P B first है इसमें पर्पल हेड आपको नजर आएगा। उसके बाद देखो मशरूम से रिलेटेड भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि Indo Dutch mushroom development project इसको किस वर्ष स्टार्ट किया गया था, तो 1985 ईयर आपने याद रखना है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ से क्या फ्रेम होता है कि Indo Dutch mushroom development project जो है इसको कहाँ पे स्टार्ट किया गया था, तो इसको पालमपुर में स्टार्ट किया गया था। दूसरा आपसे क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मशरूम डेवलपमेंट प्रोजेक्ट जो है इसको किसकी टेक्निकल असिस्टेंट से चलाया जा रहा है, तो आपने याद रखना है डच देश की सहायता से इसको चलाया जा रहा है। उसके बाद आपसे पूछ सकते हैं कि हाइब्रिड फोर जो है वो किसकी वैरायटी है, तो हाइब्रिड फोर जो है वो मशरूम की वैरायटी है। इस तरह से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद कीवी की वैरायटीज से भी आपको क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं, तो आपने यहाँ पर एक नज़र मार लेनी है कीवी की कौन कौन सी वैरायटीज है, जैसे एलिसन हो गया, मोंटी हो गया, एबॉट हो गया, हेवार्ड हो गया और ब्रूनग हो गया। तो ये सारी वैरायटीज़ किसकी है, कीवी की। क्वेश्चन किस तरह से फ्रेम होगा, आपसे पूछ लिया जाएगा कि एल्सन और मोंटी ये किसकी वैरायटी है, ऑप्शंस में दे देंगे कीवी, बादाम, इस तरह से। तो आपने इन सारी वैरायटीज़ को भी याद रख लेना है। एक क्वेश्चन आपका यहाँ से और फ्रेम हो सकता है कि कीवी का जो है वो दूसरा नाम क्या है, तो चाइनीज़ गूसबेरी जो है इसका एक दूसरा नाम है। कीवी को ही चाइनीज़ गूसबेरी के नाम से भी हम जानते हैं, तो चाइनीज़ गूसबेरी नाम भी आपने याद रखना है। उसके बाद क्वेश्चन फ्रेम होता है कि एच पी एम सी को किस वर्ष एस्टेब्लिश किया गया था, तो 1974 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। नेक्स्ट स्लाइड की तरफ मूव करते हैं। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि दिल्ली टी एस्टेट इसको किस वर्ष एस्टेब्लिश किया गया था, और ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है, तो 1852 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ से फ्रेम होगा कि दिल्ली टी एस्टेट को किसने एस्टेब्लिश किया था, तो डॉक्टर जेमसन ने इसको एस्टेब्लिश किया था। उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है निशान टी एस्टेट इसको किस वर्ष एस्टेब्लिश किया गया था, तो 1866 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। और दूसरा क्वेश्चन जो फ्रेम होगा कि निशान टी एस्टेट को किसने एस्टेब्लिश किया था, तो वो व्यक्ति थे मेजर स्टॉट। तो ये नाम हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तीसरा क्वेश्चन जो यहाँ से फ्रेम होता है, आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है किस वर्ष जो है वो दिल्ली टी एस्टेट का नाम बदलकर निशान टी एस्टेट कर दिया गया था। तो आपको पता है कि जब मेजर स्टॉट ने निशान टी एस्टेट को एस्टेब्लिश किया तो इन्होंने दिल्ली टी एस्टेट को ही इन्होंने परचेज किया था, ठीक है। तो 1866 में ही दिल्ली टी एस्टेट का नाम बदलकर क्या कर दिया गया, निशान टी एस्टेट। उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस वर्ष कांगड़ा टी को जो है वो मेडल दिया गया था, तो 1866 में कांगड़ा टी को मेडल दिया गया था। अगला क्वेश्चन जो फ्रेम होगा कि कांगड़ा टी को जो है वो कहाँ पर मेडल दिया गया था, तो इनको लंदन में मेडल दिया गया था। उसके बाद most important fact, Holta tea estate, इसको कब एस्टेब्लिश किया गया था, तो 1854 में इसको एस्टेब्लिश किया गया। उसके बाद हाल ही में पीजीटी एग्जाम हुआ था, वहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा गया था कि चाइनीज़ ग्रीन टी जो है इसको किसने एस्टेब्लिश किया था, तो स्टेटमेंट में ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो आपने याद रखना है चाइनीज़ ग्रीन टी को एस्टेब्लिश करने वाले व्यक्ति थे डॉक्टर विलियम जेमसन। तो ये नाम हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और आपने यहाँ से नेक्स्ट पॉइंट जो याद रखना है कि जो डॉक्टर विलियम जेमसन थे, इन्होंने जो इनके सीडलिंग प्लांट्स थे उनको कुमाऊं से लाया था और कहाँ पे लगाया था, नगरोटा और भवारना। तो ये भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि चाइनीज़ ग्रीन टी को सबसे पहले कहाँ पे प्लांट किया गया था, या ये पूछ सकते हैं कि चाइनीज़ ग्रीन टी के जो प्लांट है सीडलिंग सीडलिंग प्लांट्स उनको लाया कहाँ से गया था, तो कुमाऊं से इनको लाया गया था। अगली स्लाइड पे मूव होते हैं। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि मॉडल फ्लोरिकल्चर सेंटर ये कहाँ पे सिचुएटेड है, तो ये सिचुएटेड है महोग बाग में। और महोग बाग जो है ये आपको चायल में देखने को मिल जाता है, और चायल आपका कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, सोलन। तो महोग बाग आपने याद रखना है। इसी तरह से ये क्वेश्चन भी बनता है कि किसको जो है वो फ्लोरिकल्चर विलेज डिक्लेयर किया गया है, तो वो विलेज है आपका महोग। इस तरह से क्वेश्चन भी आपका बनता है। उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा आईसीएआर रिसर्च स्टेशन ये कहाँ पे सिचुएटेड है, तो ये कटरैन में सिचुएटेड है, और कटरैन कहाँ पे है, डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। अगला आपसे पूछ सकते हैं कि institute of Himalayan bio resource technology ये कहाँ पे सिचुएटेड है, तो ये सिचुएटेड है पालमपुर। अगला पूछा जाएगा national bureau of plant genetic resource ये कहाँ पे सिचुएटेड है, तो ये सिचुएटेड है आपका फागली, और फागली कहाँ पे है, शिमला, और फागली में ही आपको संस्कृत कॉलेज भी देखने को मिलता है। उसके बाद है hops drying cum and baling unit, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये तो आपसे पूछा ही जाता है, तो ये सिचुएटेड है आपका जहलमल। अगली स्लाइड पे मूव करते हैं। यहाँ पर आपसे हॉप्स वेराइटी से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आपको ऑप्शन में दे देंगे कि ये किसकी एक वेराइटी है, तो हॉप्स की तीन वेराइटीज़ आपने याद रखनी है। एक तो हो गया लेट क्लस्टर, लेट क्लस्टर किसकी वेराइटी है, हॉप्स की। फिर है हाइब्रिड टू, एक हमने देखा था हाइब्रिड फोर, हाइब्रिड फोर जो थी ये मशरूम की वैरायटी थी, पर हाइब्रिड टू किसकी वैरायटी है, हॉप्स की। उसके बाद है एक एरोमेटिक कॉमेट, एरोमेटिक कॉमेट भी हॉप्स की एक वैरायटी है, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन जो आपसे पूछा जा सकता है वो है चांदपुर फ्लावर्स, कि चांदपुर फ्लावर्स क्या है, तो इस तरह का क्वेश्चन आपसे फ्रेम हो सकता है। तो आपने याद रखना है चांदपुर फ्लावर्स जो है ये एक इंडो डच मिशन है, और चांदपुर फ्लावर जो है ये किससे रिलेटेड है आपका, फ्लोरिकल्चर, तो फ्लोरिकल्चर से ये रिलेटेड है। और इसी मिशन को हम किस नाम से जानते हैं, I P E D A. तो सारे पॉइंट्स आपको याद होने चाहिए। उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है अलमंड वेराइटी से, आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि तेलांगी सिलेक्शन ये किसकी वैरायटी है, और ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है, तो ये अलमंड की वैरायटी है। उसी तरह से पूछा जाता है रिब्बा सिलेक्शन कि ये किसकी वैरायटी है, तो ये किसकी वैरायटी है आपकी अलमंड की। तो इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो यहीं तक ही हम इस वीडियो सेशन को रखते हैं। उम्मीद करता हूँ ये जो हमने आज पार्ट टू इस सीरीज़ का डिस्कस किया है ये आपको पसंद आया होगा। अब आपसे रिक्वेस्ट है कि अपना जो फीडबैक है वो कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर प्लेस करें, सो that हमें भी पता लग सके कि आपको ये सीरीज़ कितनी पसंद आ रही है। अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा नहीं रहता तो हमारे को ऑटोमेटिकली इस सीरीज़ को यहाँ पे स्टॉप करना पड़ेगा। और लास्ट में जाते जाते आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, हमारी एक HP GK की MCQ booklet आती है और साथ में ही इकोनॉमिक सर्वे की भी pdf आती है। अगर आप इन दोनों को लेना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel यहाँ पर आप देख सकते हैं Studyfy Himachal को ज्वाइन करके इन दोनों PDFs को परचेज कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.